आज हम आगे बढ़ने से पहले आप लोगों को एक कहानी छोटी सी सुनाना चाहते हैं। कहानी ये है कि आ, हमारे पास दो किसान थे और दोनों किसान धनिया, मूली और पालक, तीन फसलों की उन्होंने खेती की। अब दोनों ही किसान लगभग 20 से 25 रुपए प्रति किलो होलसेल रेट में उन्होंने अपनी फसल को बेच दिया। उसमें से एक किसान ये बोला कि भैया आपकी बार हमको बड़ा अच्छा मुनाफा हुआ, और वहीं पर जो दूसरा किसान था उसी सेम रेट में सेम फसल को सेम मंडी में बेचने के बावजूद भी अगला किसान बोला भैया मज़ा नहीं आया, जितना हम सोचे थे उतना हमें मुनाफा नहीं मिल पाया है, और यहाँ तक कि अगर हम कैलकुलेट करें तो जो हमने इन्वेस्टमेंट इसमें की है वही हमारा इसमें वापस आ पाया है। तो आप जानते हैं ऐसा उन दोनों किसानों के साथ क्यों हुआ? क्यों एक किसान को ज़्यादा पैसे मिले सेम फसल को उगाने पर, सेम मंडी में बेचने पर और सेम रेट में बेचने पर, और वहीं पर जो दूसरा किसान है उस किसान को मुनाफा नहीं हो पाया? तो बहुत सारी बारीकियां होती हैं खेती करने के दौरान और उन सभी चीज़ों का हमें ध्यान देना होता है। अगर हम इन चीज़ों का ध्यान नहीं देते हैं तो हमें बहुत ज़्यादा इसमें घाटा उठाना पड़ता है, और इस वजह से हम आज की ये वीडियो लेकर के आ रहे हैं और इसमें आपको एक स्ट्रेटजी बता रहे हैं ताकि ये जो खेती में घाटा होने की संभावनाएं हैं, कम से कम जो किसान हमारी वीडियो देख रहे हैं वह जान पाएँ कि आखिर क्यों उनके साथ ऐसा हो रहा है और वह किस तरीके से उसको ख़त्म कर सकते हैं। तो आइए हम आते हैं अब अपने सब्जेक्ट पे। आ, सब्जेक्ट ये है कि हम कहते हैं कि सभी प्रकार की जो फसलें होती हैं, जितनी भी फसलें हैं, वह सभी किसानों को उगानी नहीं चाहिए। हालांकि उगाने को तो आप उगा सकते हैं, लेकिन जब बात आएगी प्रॉफिट की तो सभी फसलों को अगर एक ही किसान उगाना चाहेगा तो वह उसमें प्रॉफिट नहीं निकाल पाएगा। पर आखिर ऐसा होता क्यों है? तो देखिए, सभी प्रकार की जो फसलें होती हैं सबकी अलग-अलग अपनी आवश्यकताएं होती हैं। हम आज की इस वीडियो में जलवायु, मिट्टी, पानी, जो भी पर्यावरणीय चीज़ें ज़रूरी होती हैं एक फसल को उगाने के लिए, उसे न्यूट्रल मान के चल रहे हैं। वहाँ पर आज की इस वीडियो में उसका योगदान नहीं है। यहाँ पर आज फसल और किसान की बात हो रही है। तो सभी फसलें सभी किसान नहीं उगा सकते हैं, तो कौन सी फसलें कौन किसान उगा सकते हैं? देखिए, जब वही बोले कि प्रॉफिट वाली चीज़, तो देखिए यहाँ पर जो छोटा किसान था, अभी जो हम कहानी आपको पहले बताए हैं, जो छोटा किसान था उसे धनिया, मूली, पालक उगा करके काफ़ी अच्छा मुनाफा हुआ था, और जो एक किसान और था जिसे घाटा हुआ या उसकी जितनी लागत लगी थी उतनी ही निकल करके आ पाई, तो उस किसान को सिर्फ अपनी जो लागत है यही वापस आ पाई थी। पर ऐसा क्यों हुआ, अब आगे जानेंगे। देखिए, जो फसलें होती हैं इनका अलग अलग चरित्र होता है। चरित्र का कहने का मतलब उनकी जो देखभाल होती है वो होती ही है, लेकिन हम यहाँ पर जैसे धनिया, मूली और पालक का उदाहरण लिए हुए हैं। तो धनिया, मूली, पालक जो होती है इसको हार्वेस्ट करने में, इसको उत्पादित करने में और इसमें खरपतवार वगैरह के नियंत्रण में काफ़ी बारीकियां होती हैं। अब जो छोटा किसान होगा उसे अन्य काम तो होते नहीं हैं, तो इस वजह से वह अपने कुशल हाथों के द्वारा उस कार्य को बड़े ही आसानी से संपन्न कर लेता है। वहीं पर एक जो बड़ा किसान होता है या मध्यम वर्ग का किसान होता है, वह इन कार्यों को करने के लिए लेबर का प्रयोग करता है। अब जो लेबर होती है उनके हाथों में उतना कौशल होता नहीं है, तो उस चीज़ को पहली बात तो उतने अच्छी तरीके से नहीं कर पाते हैं। और दूसरी चीज़ है, जब एक बड़ा किसान इन सब चीज़ों को करता है तो जो उसका लेबर चार्ज है, अन्य देखभाल है, बहुत ज़्यादा आ जाता है, उसकी हार्वेस्टिंग कास्ट बहुत ज़्यादा आ जाती है। जैसे हम आपको एक उदाहरण यहाँ पर देना चाहेंगे, हार्वेस्टिंग जो प्रोडक्ट आपके खेत में तैयार है उसको उठा करके मार्केट ले जाना बहुत बड़ी बात होती है। देखिए कैसे, अगर आप मिर्च की खेती करते हैं तो मान लीजिए मिर्च की आप खेती की है, अब उसकी तोड़ाई करना है तो एक लेबर अगर काम कर रही है नॉर्मली तो एक क्विंटल, या बहुत अच्छी लेबर है, बहुत मन से काम कर रही है तो दो क्विंटल, हालत ख़राब हो जाएगी बारह घंटे में तोड़ने में इतना। तो अब अगर एक लेबर सौ क्विंट एक क्विंटल की तोड़ाई कर रहा है, अब उसका जो चार्ज है जो है तीन सौ रुपये दिहाड़ी है, तो अब एक किलो का जो चार्ज आएगा ये आएगा आपका तीन रुपये। अब तीन रुपये में सिर्फ आपके पेड़ से मिर्च को तोड़ा गया और रख दिया गया है, अभी उसे पैकिंग करना है और फिर मंडी लेके जाना है और फिर वहाँ पर कमीशन भी देना है, तो उसका भी दो रुपये जोड़ लीजिए, तो कुल मिलाकर के आपका आ गया पाँच रुपये। अब ये पाँच रुपये क्या है, आपके खेत में फसल तैयार थी, सिर्फ उसे आप तोड़ करके मंडी लेके गए, प्रति किलो जो पीछे खर्चा आता है ये पाँच रुपये आ जाता है। लेकिन अब जो छोटा किसान होता है इन सभी कार्यों को अपने हाथों द्वारा कर लेता है। अब जब अपने हाथों द्वारा कर लेगा तो जो पाँच रुपये है ये बचत में आ जाएगा। अब जो बड़ा किसान होगा जिसके सारे कार्य लेबर से होते हैं वो तो ऐसा नहीं कर पाएगा। अब छोटा ही किसान कर सकता है क्योंकि भाई उसके पास छोटी एरिया है और अगर वो लेबर लगा देगा तो खुद क्या खाएगा। तो ऐसे में वह सारे कार्य अपने हाथों द्वारा संपन्न करते हैं। और जब किसान खुद कार्य करता है तो जो उनके हाथों में कौशल होता है उनका पूरा इस्तेमाल करते हैं। तो ऐसे में क्या होता है कि आपका जो कार्य होता है बहुत अच्छी तरीके से होता है और उसका प्रोडक्शन भी बेहतर आता है। और जब आप करते हैं तो जो लेबर चार्ज है ये भी आपका कम आता है। तो ये बात हो गई है। अब बात आती है कि सभी फसलें, तो सभी फसलों में देखिए, जैसे अब एक मिर्च का उदाहरण हम आप लोगों को दिए हैं, अब यहीं पर दूसरा उदाहरण ले लेते हैं हम बैगन का। अगर आप बैगन की खेती किए हैं या करेले की खेती किए हैं तो ऐसी परिस्थिति में आप देखेंगे कि एक लेबर जाएगा तो दिन भर में दस क्विंटल, बारह क्विंटल, यहाँ तक कि अगर मेहनती होगा तो पंद्रह क्विंटल तक माल तोड़ाई करके रख देगा।
अब उसका जो चार्ज आता है लेबर का, वो आता है तीन सौ रुपये अगर दिहाड़ी हम मान के यहाँ चलते हैं। तो अब पंद्रह कुंटल वह तोड़ा है तो ऐसे में उसका जो खर्चा है प्रति किलो का, ये तो पैसे में आ जाएगा ना। तो मतलब जहाँ पर आपका पाँच रुपये, तीन रुपये खर्चे हो रहे थे, वहाँ पर आपका दस, बीस, तीस पैसे खर्च हो रहे हैं। तो ये अंतर आ जाता है। तो इस वजह से जब आप मान लीजिए हम मध्यम या बड़े किसान हैं तो आप जो ऐसी फसलें हैं जिनकी कार्यकुशलता ज़्यादा चाहिए होती है, जैसे धनिया है, मूली है, पालक है, मिर्च है, मटर है, इत्यादि प्रकार की ये फसलें। और वहीं पर मध्यम या बड़े किसानों के लिए बैगन है, करेला है, कद्दू है, लौकी है, इत्यादि प्रकार की फसलें जो आप जब लेबर से काम करवाते हैं तो आप बहुत ज़्यादा हार्वेस्टिंग कर लेते हैं, उसी में आपकी फसल आ जाती है। ये फूल गोभी है, पत्ता गोभी है, तो ये सब जो फसलें होती हैं वजनदार होती हैं। तो अब हम यही आप लोगों को समझाना चाहते हैं कि अगर आप छोटे किसान हैं तो आप उन फसलों को लगाइए जो कि अच्छे से पैसे भी देती हैं, कम समय में पैसे देती हैं, क्योंकि आपकी ज़रूरत होती है। तो धनिया, मूली, पालक की खेती अगर आप लोग करते हैं तो बड़े ही आसानी से आप उसके उसको कर सकते हैं। और छोटे किसान हैं तो पैसे की जल्दी जल्दी आवश्यकता भी पड़ती है, तो वह आपकी फसलें जो है आपके लिए सूटेबल हैं, लेकिन वहीं पर बड़े किसान किसान के लिए सूटेबल नहीं होती हैं। तो बड़े किसान को इन फसलों में या तो जो लागत लगाए हैं उतना ही बच के के आता है या तो घाटा हो जाता है ऐसी ही परिस्थिति में। अब जो मध्यम प्रकार के किसान हैं वह या बड़े किसान हैं तो वह वजनदार फसलें लगाएं। तो यहाँ पर अभी आप लोग समझ गए होंगे कि सभी किसानों के लिए सभी फसलें सही नहीं होती हैं। एक एक बारीकियों को जब आप ध्यान देते हैं, जैसे कहते हैं अरे वो बनिया है, बनियापन कर रहा है, तो इसका मतलब ये होता है कि जैसे एक बनिया है, अगर वह किसी के यहाँ से आ, मान के चलते हैं कि धनिया का पाउडर या हल्दी का पाउडर एक किलो लेकर के आया, अब वह क्या करेगा कि हर किसी को 10-20 ग्राम फादिल देगा। कोई आया 50 ग्राम का पैसा दिया, उसे वह 55 ग्राम दे दिया, तो पाँच वो 5 ग्राम जो होता है वो ये घाटा हो जाता है। तो इसी वजह से लोग बोलते हैं कि अरे वो बनिया है, बनियापन कर रहा है। हालांकि कुछ लोग होंगे इन चीज़ों का बुरा मत मानिएगा, लेकिन ये समाज में उदाहरण चलता है, तो इस वजह से हम यहाँ पर समझाने के लिए आप लोगों को दे रहे हैं। तो वही चीज़ है कि यही चीज़ आप लोग खेती में भी ध्यान दीजिए कि कहाँ पर आपका खर्चा ज़्यादा आ रहा है, कहाँ पर आपका खर्चा कम आ रहा है, कौन सी फसलें आपके लिए सही रहेंगी। अब मान लीजिए कोई बड़ा किसान है और उसके मूड में आए कि चलो धनिया की खेती करते हैं, अब लगा दिया दस एकड़ धनिया, भैया बिकेगी कहाँ वो, और उसके लिए कितनी लेबर की ज़रूरत पड़ेगी। तो ये सारी चीज़ें हैं। हम यही समझाना आप लोगों को चाह रहे हैं कि आप अपने हिसाब से फसलों का चुनाव करें। एक तो हो जाता है कि मौसम के हिसाब से आप चुन लिए, मौसम के हिसाब से चुन लिए तो बहुत सारी फसलें उसमें आ गई, लगभग 10 20 50 प्रकार की फसलें आ गई जो कि आपके यहाँ के मौसम के हिसाब से उगाई जा सकती हैं। अब उसमें से आपको ये देखना होता है कि वह फसलें जो आपके लिए सूटेबल पड़े, कि उसमें लेबर कैसी लग रही है, उसकी जो है कार्य करने की जो कुशलता है ये कितनी होनी चाहिए, उसमें रोज़ के बेसिस पे काम करने पड़ते हैं या नहीं करने पड़ते हैं। अब धनिया पालक मूली की खेती करेंगे तो रोज़ सुबह जा कर के खेत में जाना पड़ेगा। तो यही एक कहावत यहाँ भी आप समाज में सुने होंगे कि अगर कोई मौर्य है तो वो क्या करता है कि सुबह टॉयलेट के लिए अपने खेत में जाता है। देखिए, ये लोग सामान्यतः कहते हैं, लेकिन होता ये है कि वह निरीक्षण करने जाता है कि आखिर जो उसकी फसल है, धनिया मूली पालक वगैरह लग चुकी है, उसकी क्या स्थिति है, कहीं रात भर में कीड़े मकोड़े या नीलगाय वगैरह तो खा के नहीं चले गए। तो ये बहुत ही ज़्यादा जो है मेंटेनेंस मांगती हैं हल्की फसलें, और जो भारी फसलें होती हैं उनका मेंटेनेंस बहुत कम आता है। तो इस वजह से बड़े किसान उसको करेंगे तो प्रॉफिट में रहेंगे, और वहीं पर जिनकी मेंटेनेंस ज़्यादा आती है उनकी अगर आप बड़े किसान करेंगे तो फिर वहाँ पर घाटा होगा। जैसे आप गाड़ी वगैरह ख़रीदते हैं तो देखते हैं कि अच्छा इसमें मेंटेनेंस कम है या ज़्यादा है, तो उसी प्रकार से आपको यहाँ पर भी देखना होता है। अब आज के समय में बहुत सारे किसान हमारे पास हैं, जैसे कोई आ, सरकारी नौकरी कर रहा है, कोई प्राइवेट नौकरी कर रहा है, कोई खुद का बिजनेस कर रहा है, कोई दुकान खोल के रखा हुआ है, कोई शेयर मार्केट में है। हमारे पास बहुत सारे किसान हैं और हो सकता है कि उनमें से आप जो वीडियो देख रहे हैं उनमें से कोई आप एक हों। तो आप ये जानना चाहेंगे कि आपके लिए फसल सूटेबल कौन सी है, तो इसके लिए भी हम जल्द ही वीडियो लेकर के आ रहे हैं कि अगर आप प्राइवेट नौकरी कर रहे हैं, सरकारी नौकरी कर रहे हैं, बिजनेस कर रहे हैं, दुकान खोले हैं या खुद किसान भी हैं, घाटा हो रहा है, तो आपके लिए वह कौन सी फसलें होगी जो आप लगाएं तो आपको मुनाफा दे सकती हैं। ये सारी चीज़ें आगे आप लोगों को मिलेंगी। तो अब इस वीडियो को हम सब यहीं पर समाप्त करते हैं और जो हम बताना और सिखाना चाहते हैं, आप आप खुद एक बार अपने दिमाग से सोचिए कि क्या वह चीज़ें सही है, और अपने जो विचार हैं उसको कमेंट सेक्शन में आप लोग ज़रूर बताइए, क्योंकि आपके कमेंट के हिसाब से ही जो वीडियो होती है इसको हम एक मोड देते हैं बताने और समझाने का। तो कमेंट आपका जो है आना ज़रूरी होता है। हम इस वीडियो को यहीं पर समाप्त करते हैं, जल्द ही आगे की वीडियो लेकर के आएंगे। नमस्कार, जय जवान, जय किसान, जय विज्ञान।